आज एक बहुत महत्वपूर्ण विशे के उपर आप सब लोगों को बुलाया गया है कुछ आप लोगों को और आपके माध्यम से दिल्ली की और देश की जनता को कुछ याद हम लोग दिलाना चाहते हैं अर्विन केजरिवाल जी और आम आदमी पार्टी आप दोनों का गठन जो हुआ था वो भरष्टाचार को दूर करने के लिए और लोगपाल को स्थापित करने के लिए हुआ था तो आज कॉंग्रेस पार्टी केजरिवाल जी से पूछना चाहती है मिस्टर केजरिवाल वेर इस लोगपाल और आज केजरिवाल जी के उपर उनके मंत्रियों के उपर भ्रश्चाचार के ना केवल ED Charges लगा रहा है बलकि सबूत भी दे रहा है तो ऐसे समय के उपर दिल्ली की जनता ये पूछना चाहती है कि इसकी इंक्वाइरी करने के लिए हम किसका दर्वाजा खटखटाएं और मिस्टर केजरिवाल वेर इस लोगपाल तो इसलिए आगे कुछ बोलने से पहले हम लोग दो यहाँ पर ये रिलीस करना चाहते हैं जिसको सोशल मीडिया में भी हम लोग डाल रहे हैं और जब तक आज हम लोगँ की प्रेस कॉन्फरेंच चलेगी ये जिफ पाईंच चलती रहेगी । ये दो चीजसें Utah हैं और एक तो वेर इस लोगपाल और दूसरा सी लोगपाल भीयर नो लोगपाल टॉक नो लोगपाल केजरिवाल जी ने अब लोगपाल लोगपाल के ऊपर शौर मचाते-मचाते अब अपने मू के ऊपर लोकपाल का नाम लेना ही बंद कर दिया उसके उपर ताला लगा दिया मैं आप लोगों के माध्यम से केज़िवाल जी से पूछना चाहूंगा कि दिल्ली विधान सभा के अंदर स्पेशल सेशन हर विशे के उपर किसी दा किसी विशे के उपर बुलाया जाता है और पावर चाहिए उसके लिए बुलाया जाता है MLS को साथ में पैदल मार्च करके उपर आजय पाल निवास के उपर प्रदशन करा जाता है कि टीचर्स को फिनलेंड भीजा जाए LG हाउज में वेटिंग रूम के अंदर एर कंडिशन कमरे के उपर अंदर धरना दिया जाता है एक एक दो दो दिन तीन तीन दिन लगातार की पावर जौर दी जाए लेकिन 2014 के बाद से अब तक के पिछले नौ वर्षों के अंदर क्या केजरिवाल जी ने एक बार भी कोई प्रदर्शन लोगपाल के लिए किया और ये आज हम लोग कॉंग्रेस पार्टी पूछ इसलिए रही है कि 2014 में कॉंग्रेस पार्टी के समर्थन से जब इनकी सरकार थी तो 14 फरवरी 2014 को आज जो है आज क्या तारीक है चार है पाँच है चार फरवरी 2023 है और 14 फरवरी 2014 को यही केजरिवाल जी ने सपोर्ट कॉंग्रेस की होने के बाद भी इन्हों ने सरकार को डिजॉल्व करने के लिए कह दिया ये इस बात को लेकर के कि लोगपाल पास नहीं हो पा रहा है और इन्हों ने कहा कि हम लोग पूरी मेजॉरिटी के अंदर हम जनता के बीच में दुबारा जाएंगे और पूरी मेजॉरिटी के अंदर आएंगे और पूरी मेजॉरिटी के अंदर हम आएंगे और हम लोकपाल लेकर के आएंगे इस वाइदे के साथ में दुबारा जनता के बीच में गए तो जो 14 फरवरी 2014 को केज जिवाल जी ने सरकार को डिजॉल्व करा लोकपाल के को लेकर के और कहा कि हम जंता के बीच में दुबारा जाएंगे लोगपाल लेकर कि आज हम लोग केज़िवाल जी से पूछना चाहते हैं कि वो लोगपाल कहा हैं और उसके बारे में आपने पूरी तरीके से चुपी साधली नौ साल तक कि आपको वो लोगपाल कि आपको कोई भी जरा सा भी कोई ध्यान तक नहीं आ रहा है और सिरफ यहीं नहीं है रानी की बात है मैं आप लोगों के सामने आज रखना चाहता हूं कि दिल्ली के अंदर कॉंग्वेस पार्टी ने शीला दिख्षित जी की सरकार ने लोकायुक्त का एक्ट पास करके लोकायुक्त की स्थापना करी के जिवालजी का यह एकए कहना था कि लोकपाल और स्रॉंग है हम भी मानते हैं लोकायुक्त है लेकिन जो कमजोर लोकायुक्त है उसकी तरफ भी इनका कोई तवज़ो नहीं है दोब्षबीस के अंदर लोकपाल जब लोकायूक जब रिटायर हुआ उसके बाद 2022 तक के दो साल इन्होंने लोकायूक को अपॉइंट ही नहीं किया कोट ने हाई कोट को ओर्डर्स करने पड़े जब जाकर के लोकायूक नया लोकायूक अपॉइंट हुआ 2017-18 के अंदर आखिरी एन्वल रिपोर्ट लोकायूक की विधान सभा के पटल पे ले हुई 2017-18 से ले करके अब तक के लोकायूक जो है उसकी रिपोर्ट पिछले 6 सालों से की रिपोर्ट अभी तक के विधान सभा के उपर एन्वल रिपोर्ट जो की आनी चाहिए वो अभी तक के विधान सभा के पटल पे रखी नहीं गई एलजी के अप्रूवल के बावजूद डायरेक्टर ओफ इन्वेस्टिगेशन लोकायुक के पास में होता है डायरेक्टर इन्वेस्टिगेशन की पोस्ट खाली पड़ी हुई है एलजी के अप्रूवल के बावजूद डायरेक्टर इन्वेस्टिगेशन लोकायुक के पास में ही नहीं अभी भी कमजोर लोकायुक कमजोर लोकायुक उसके पास में पावर्ज नहीं लेकिन फिर भी डािरेक्टर इंवेस्रीगेशन तक के उसकी अपॉंट्मेट अभी तक के केज जिवाल ने नहीं करी LG के अप्रूबल के बावजुद तो आज हम आपसे पूछते हैं कि जिवाल साहब सबसे पहले कि लोकपाल कहा है लोकपाल को तो छोड़िए लोकायुक्त के भी आपने हाथ पाउं काट दिये उसकी भी एन्वल रिपोर्ट आप 2017 के बाद में आप सदन फटल पे नहीं रखे इसलिए नहीं रख रहे कि लोकाय की जरुट है उसको जो अपने पी एन्स की जरुट है अपने करमचारियों की जरुट है डायरेक्टर इंवेस्टिगेशन की जरुट है वो उसको नहीं दिया जा रहा इसलिए वो रिपोर्ट सदन के पटल पे पबलिक के सामने ही नहीं रखा जा रहा है यह आर्टी आई के activist, वो व्यक्ति जो भ्रस्टाचार को दूर करने के नाम पे, वो व्यक्ति जो की लोकपाल को लेकर के आने के नाम के उपर सत्व में आए, वो व्यक्ति लोकपाल को लाना तो दूर, लोकपाल की बात करना तो दूर, लोकाय जो पुराना institution है उसको भी खतम कर रहे हैं आज हम ये बात आप लों के माध्यम से दिली की जंता के सामने रखना चाहते हैं कि अब ये शराब का घोटाला क्या है शराब का लिकर स्कैम क्या है लिकर स्कैम सीधे सीधे अब ये establish हो गया है कि कम से कम सव करोड की रिश्वत ली गई है कम से कम सव करोड की रिश्वत और उसके अंदर FaceTime के उपर केजरिवाल से बिजनेसमेन से बात कराई गई और बिजनेसमेन से बात कराने के बाद wholesale dealers को जो private wholesale dealers हैं उनको 12% commission 5% से बढ़ा करके 12% commission ये करी गई और उसके अंदर शर्त ये रखी गई कि 6% kickback आम आदमी party और केजडिवाल को दिया जाएगा और money trail भी establish हो गया है कि वो पैसा 100 करोर रुपे गोवा के elections के अंदर आप party ने इस्तिमाल किया और Congress के खिलाफ में किया क्योंकि जो vote वहाँ पर उनको मिले वो Congress के खिलाफ में मिले तो केजडिवाल ने Congress को हराने के लिए Congress को नुक्सान पहुचाने के लिए केजडिवाल ने 100 करोर का scam किया है और इनको कोई नेतिक अधिकार केजडिवाल और इनके मंत्रियों को जो जिन जिनका नाम इसमें है चाहे वो मनीश सिसो दिया चाहे सतेंदर जैन को इनको कोई नेतिक अधिकार नहीं है कि अपनी कुर्सी पे एक सेकंड भी और रह जाएं छे परसेंट बारा परसेंट में से किक बैक दिया गया यह एस्टैबलिश हो गया कि advertisements जो दिये गए वहां पर गुवा में वो एस्टैबलिश में वो advertisements के पैसे इसी किक बैक से दिया गया है यह ED के चार्चीट में mention है यह establish हो गया है कि 70 लाक रुपे इनके volunteers को इसी पैसे में से दिये गे जिन लोगों ने आगे सर्वे किया गया वो money trail establish हो गई है जब इसके अंदर proof आ गया है जब money trail establish हो गई और PMLA के court ने Thursday को संग्यान ले करके चार्ट शीट को file करने के लिए ED को कह दिया है तो उसके के बाद में क्या नैतिक अधिकार केजरिवाल को है कि वो एक second भी अपनी post पे रह जाएं तो आज को अंग्वेस पार्टी इन से पूछना चाहती है